हेलो गाइस, हम है क्यों तोहिन के श्रीधर मुंडा आज खोरठा विषय लेके आयल हन तोहिन के बीच में। तो जो ये सब जे है खोरठा पढ़ रहा है चाहे डीएलएड कर रहा है ओखिन के लिए बड़ी काम देतो। तो ये वीडियो के देख के लाइक करिहा, सब्सक्राइब करिहा और ज़्यादा से ज़्यादा हमार वीडियो के शेयर कर दी है ताकि दोसर के भी मिलते हैं हमार वीडियो। तो हम दो भाग बताए चुकल हियन, आज हम इन तीसरा भाग के बारे में जानकारी लेब। यह ले कहियन तो हिन ध्यान से ये वीडियो के देखा और कॉपी में उतार के लिखे के भी कोशिश करिए ताकि आवे वाला समय में टेट में चाहे एसएससी में जेपीएससी में भी तो इनके काम देतो। तो हम शुरुआत कर ही तो ध्यान से तोहिन सुना। तो तोहिन सुना जे दूसरा भाग वीडियो में हम तोहिन के बतैले रहियन जनवादी के बारे में, है नी। तो जनवादी खोरठा रचनाकार गुलाक परिचय है ये तोहिन सुना, है ना। श्रीनिवास पानुरी जन्म एकर भेल रहन पच्चीस बारह उन्नीस सौ बीस बछर में हेल रहन आर ई सिराय गेल हेला यानी मर गेल हेला यानी मृत्यु भेल हेलन सात दस उन्नीस सौ छियासी बछर में एकर मृत्यु हेल रहा यानी मोरी गेल हेला यानी सिराय गेल हेला, है ना। जन्म स्थान हेलै थाना यानी बोरवा आड़ा धनबाद में एकर जन्म भेल हेलन, है ना। रचना गुला कम्युनिटी मैनिफेस्टो कर खोरठा अनुवाद, मातृभाषा खोरठा, रामकथामृत, मेघदूत, उद्वासल कर्ण, चाबी काठी आदि रहन जे लिखले रहती, है ना। श्रीनिवास पानुरी जी कुछ कविता पंक्ति गुला है, माने कुछ पंक्ति है, जैसे है कि आज नाई तो काल हमर बात माने हतो, गोड़े कांटा मुँहे धैर टाने होतो। तो एकरा तो इन्हें हम सुन ले लाए, अब एकरा हम बढ़िया समझाई दियन हिंदी में। आज नहीं तो कल मेरा बात जो है आपको मानना पड़ेगा। अगर पैर में, गोड़ मतलब पैर, अगर पैर में अगर कांटा अगर चुभ जाता है, अगर उसको मुंह से नहीं निकालिएगा, यानी हाथ से नहीं निकालिएगा, तो आने वाला समय में घाव का रूप ले ले सकता है और तकलीफ आपको होगा। इसीलिए जो है ये कहे हैं श्रीनिवास पानेरू जी, आज नाय तो काल हमार बात माने हतो, गोड़े कांटा मुँहे धैर टाने हतो। टाना माने उसको खींचना। तो ई जे है कविता के पंक्ति है, एकरा तो इन याद के लिए है ताकि तो इनके भविष्य में काम देतो, है ना। और दोसर कविता है जैसे नाच बांदर नाच रे, मोर चाहे बाँच रे, ओकर खातिर दूध भात तोर खातिर छाछ रे, ओकर खातिर ऊंच दलान तोर खातिर गाछ रे, है ने। जैसे एकर सुर देके कह सके नाच बांदर नाच रे, मोर चाहे बाँच रे, ओकर खातिर दूध भात तोर खातिर छाछ रे, ओकर खातिर ऊंच दलान तोर खातिर गाछ रे। कहे के मतलब ई कविता से एकर हिंदी अर्थ है, तेन ध्यान दिया है। नाच बांदर नाच रे, कहने मतलब कोई भी मनुष्य इधर उधर घूमो, नाचो, भटको, या आप मोर मतलब मर जाओ चाहे बचो, यानी बाँच रे माने बचो। कहने का मतलब तुमको मेहनत करना ही पड़ेगा, कभी जो आपको छुटकारा नहीं मिलने वाला है। ओकर खातिर दूध भात, कहने का मतलब ओकर खातिर दूध भात, अगर जो पूंजीपति है, रुपया पैसा है, तो वो जो है दूध भात हमेशा अच्छा तरह से वो खाना वाना खाता है, अच्छे से रहता है। और जो निर्धन है, यानी कहने मतलब हमारा झारखंड में लोग कृषि करने वाले हैं, खेती बाड़ी करने वाले हैं, लेकिन उसके लिए जो क्या दूध का जो छाली होता है वही मिल पाता है, यानी ढंग से खाना पीना नहीं खा पाता है। यानी ओकर खातिर उच्च दलान, ऊंचा जैसे महल हो गया, बढ़िया से ठाट से रह रहा है, घर घराना बहुत बढ़िया है, महल है। और तोर खातिर गाछ है, यानी हम लोग क्या करते हैं कि गाछ है, उसके गांव घर में गाछ पेड़ माने पेड़ वृक्ष है, एक छोटा सा झोपड़ी बना करके दो तीन रूम का हम लोग कोठरी बना लेते हैं, यानी और उसी में रहते हैं। यही कविता के माध्यम से पानेरू जी कह रहे हैं। ओकर बाद हन डॉक्टर ए के झा, यानी डॉक्टर ए के झा के पूरा नाम लागै अजीत कुमार झा, है ना। तो जन्म एकर हेल रहन दू नौ उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी के एकर जन्म हेल रहा है, है ना। ई मोर मोर गेल हेला यानी सिरा गेल हेला उनतीस तारीख नौवा महीना रहे दो हज़ार तेरह में ई एके झा सिरा गेला यानी मोर गेला, है नी। जन्म स्थान है चंडीपुर पेटरवार बोकारो यानी गोला पेटरवार तो नाम सुनले पाए, है ना, ओकर हुई जन्म स्थान रहे। रचना गुला जे रहे एकर सैर सरगट उपन्यास लिखले रहथु, मेका मेकी न जो है मेट माट यानी नाटक लिखले रहत, गैदे खंडी लिखले रहत यानी गद्य संग्रह लिखले रहत, पैदे खंडी लिखले रहत, पद्य संग्रह है, सामाजिक सरजुइत निश्चय, खंडकाव्य, भाषा संस्कृति के भिन्न पहलुओं पर विचार यानी आलोचना, खोरठा सदानी भाषा व्याकरण, रस छंद अलंकार, खोरठा व्याकरण कर भी रचना ई अजीत कुमार जी करले रहत। तो तनिक एकर परिचय रहे, है ने। तो तोहन सुना डॉक्टर ए के झा जी कुछ पंक्तियाँ लिखले हथुन, सुना तोहन। जोदी कवितक माने सिंगार फटारेक चर्चा, जोदी कविता कविताक माने लोझड़गिरी लीला ले भयक वर्णन तब हमें कवि नाय। समझला। जोदी कविता माने सिंगार फटारेक चर्चा, जोदी कविताक माने लुझड़गिरी लीला ले भयक वर्णन तब हमें कवि नाय। अगर कोई अगर कविता लिख रहा है उसका अगर बढ़िया से शब्द का श्रृंगार नहीं करेगा तो उसका चर्चा कहाँ से होगा। कोई कविता अगर लिख रहा है लुझड़गिरी, लूज अगर करोगे बढ़िया से नहीं, शब्द का नहीं रहेगा तो कोई उसको नहीं पढ़ता है, ना उसको सुनने की कोशिश करता है। लीला भय का वर्णन, अब इस लीला में जो जितना जो कविता लिखा गया है, जो वर्णन करते हैं, उसको अगर भय अगर ना है तो उसका जो कवि का मतलब ही नहीं निकलता है। यही डॉक्टर अजीत जो है डॉक्टर ए के झा कहते हैं, यानी डॉक्टर अजीत कुमार झा कहते हैं इस पंक्ति के माध्यम से, है ना। तो अगला रचनाकार है शिवनाथ प्रमाणिक हत, है ना। एकर जन्म हेल रहन तेरह जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी के जन्म हेलन, यानी आज़ाद भारत आज़ाद हेल के बाद एकर जन्म हेलन, है ना। जन्म स्थान हेलन बैदमारा बोकारो में हेल रहन। रचना गुला हन दाम दामोदर एक कोराई, है ना। कोराई मतलब दामोदर का गोद कहने का मतलब हम लोग कह सकते हैं। खंड काव्य है उन्नीस सौ छियासी बछर में ये लिखले रहत। तातल आर हेमाल कविता संग्रह उन्नीस सौ अंठानवे बछर में करले रहथो। खोरठा लोक साहित्य विवेचन ग्रंथ है 2005 में करले रहत। मत्स्यगंधा महाकाव्य लिखले रहथुन 2013 ईस्वी में। कुछ पंक्ति एकर में देल गेल है तो इन ध्यान से तनी सुनिए, है ना। जे देख दुर्गा पूजा करे सेहे सजनी पाहुर परे माटिक देवों के हवे मान। कहने का मतलब जो है, जो देख दुर्गा पूजा कर, कोई बहुत लोग होते देख करके दुर्गा पूजा का पूजा करते हैं, करी बहुत भीड़ भाड़ है, इसे अच्छा है, माने उसको देख कर पूजा करते हैं लोग। सेहे सजनी पाहुर परे मतलब वही सजनी मतलब कोई जो है पूजा पाठ करने वाली महिला, तो उसको जो पाहुर, पाहुर मतलब जो हम लोग बलि वगैरह देते हैं उसको हम लोग गचते हैं, उसको पाहुर देते हैं, है ना। माटिक देवो मानी मिट्टी का जो है दुर्गा माँ का प्रतिमा होता है, तो उसको हम लोग बढ़िया से पूजा पाठ लोग करते हैं और अपना मानते हैं, है ना। देवता मानते हैं, ईश्वर मानते हैं, है कि नहीं। तो ये कुछ पंक्ति शिवनाथ प्रमाणिक जी कहे हैं, तो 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 एकरा याद कर लिया है। तो अगला रचनाकार हथुन डॉक्टर बी एन ओहदार। एकर पूरा नाम लागन डॉक्टर भोगनाथ ओहदार। जन्म एकर भेल हेलन दू सितंबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हेल रहन, यानी आज़ादी हेल के बादे, यानी सैंतालीस में आज़ाद हेल रहो, यानी पाँच साल के बाद एकर जन्म हेलन। जन्म स्थान रहन एकर ओहदारी टोला चेटर में हेल रहन। पोस्ट पड़ल है गोसा, है ना, प्रखंड रामगढ़ में एकर जन्म हेल हेलन, है ना। तो रचना गुला हैं वैचारिक खोरठा निबंध लिखले हत, खोरठा निबंध गोछ लिखले हत, गोछ माने गुच्छा जो कहते हैं हम लोग, है ना। खोरठा भाषा एवं साहित्य यानी साहित्य, है ना, जे है उद्भव एवं विकास, है ना।
शोध परक किताब हैं, एकर तीन संस्करण भेल हैं, तीन बार छपल हैं। यानी कहे के मतलब 2007 में पहले छपल रहन, ओकर बाद 2011 में छपलै, ओकर बाद 2017 में छपलन, यानी पाँच साल के दरमियान रहलन, है ना। अनुदिति तांजलि, है ना, गजलेक खोरठा अनुवाद करले हती, है ना। एकर छाड़ा बहुते कहानी, कविता भिनु भिनु पत्र पत्रिकाएं छपल है। तो एकर जे है भिनु भिनु पत्र पत्रिकाएं छपल है। तो तनी तनी तो इनके एखिन के परिचय कराए रहल जोन, है ना। अगला जब हम भाग लावब ओकर में विस्तार से तो इनके बतेबोन, है ना। अगला रचनाकार हत वासुदेव महतो, है ना। एकर जन्म हेल रहन आठ जनवरी उन्नीस सौ छियासठ में हेल रहन। जन्म स्थान है छोटकी डूंडी रामगढ़ में हेल हलन, जैसे करमा नाम सुनो है भाई, उन्हीं डूंडी है, है ना। तो रचना गुला है कतरन है, खोरठा हिंदी के विविध रचना संग्रह है। गाछेक चरैया, बड़ा उदास कविता लिखले हती। खोरठा लोकोक्ति लिखले हत। खोरठा व्याकरण एक खोमचा, यानी एक खोमचा खोरठा व्याकरण एक दमराही, खोरठा व्याकरण, खोरठा संबंधी वैचारिक निबंध संग्रह करले हत। दमराही जैसे हमीन तो इनके बता दे बांस के जो बने है ओकरा दमराही कहा हथी, है ना। तो ई लेखे वासुदेव महतो के तनिकुन परिचय रहो। अगला रचनाकार होन श्याम सुंदर महतो, यानी एकर उपनाम लागन श्याम नाम लागन, है ना, श्याम। तो एकर जन्म हेल रहन पाँच सितंबर उन्नीस सौ छत्तीस बछर में कर हेल रहन, यानी आज़ादी से पहले एकर जन्म हेल रहन, है ना। जन्म स्थान हेलै एकर धनबाद जिला खेसमी गोमो में हेल रहन, है ना। रचना गुलाई करले हथुन मुक्तिक डहर, मुक्ति माने कोई मर जात ना ओकर रास्ता के बारे में बतैले हत। शहीद शक्तिनाथ महतो पर लिखल खोरठा खंड काव्य चेडराहक मुंडे तेल, माने चेडरा मतलब जो माथा छिला लेता है, बाल वगैरह छिलवा लेते हैं उसको चेडराहक मुंडे तेल कविता संग्रह करले हत, है ना। खोरठा प्रकीर्ण है साहित्य है, बृहत खोरठा शब्दकोश आदि बने लिखले हत, यानी बृहत माने बहुत बड़ा माने ये शब्दकोश खोरठा में लिखले हत। तो तोहिन अभी सुना हलाय, देखा हलाय, समझा हलाय। जनवादी खोरठा रचनाकार गुलाक परिचय तनी तनी हम करेलियन। तो फिर हम आगे के बारे में बतैबोन। तो इनके खोरठा साहित्य कर संक्षिप्त इतिहास है ओकर बारे में जानकारी देबोन। यह ले फिर से कहियोन लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए ताकि तोहन के हमार वीडियो खोरठा विषय के मिलते रहतोन। तो सबके झारखंडी जोहार करइयोन।